नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर के medieval Indian history lecture series में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस lecture में हम डिस्कस करेंगे lodi dynasty, Mewar और Malwa सल्तनत के बारे में। तो 15th century में अब हम आ चुके हैं, 15वीं शताब्दी का टाइम पीरियड है और इस 15th century में ये तीन पावर्स North India में बहुत पावरफुल है। इस समय पैरेलल में साउथ में क्या चल रहा है, विजयनगर, बहमनी एम्पायर, उनके बारे में भी डिटेल डिस्कशन होगा। लेकिन अभी के लिए उत्तर भारत में जो राजनीति है 15वीं शताब्दी में, वो इन तीन बड़े-बड़े रीजनल पावर्स के ऊपर आकर टिक गई है। तो जो ओवरऑल सल्तनत टाइम पीरियड है 320 साल का, दिल्ली के जो सल्तनत है उनमें हम सारी डायनेस्टीज डिस्कस कर चुके हैं। सैयद डायनेस्टी को पिछले lecture में कवर कर लिया था और अब lodi dynasty पर आएंगे। तो lodi dynasty का टाइम पीरियड अगर आप देखोगे तो ये थर्ड लॉन्गेस्ट डायनेस्टी है, तीसरी सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली डायनेस्टी, 75 साल इसका शासन है, 1451 टू 1526। ईयर इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे कई बार क्रोनोलॉजी पूछ ली जाती है, तो कम से कम इतना पता होना चाहिए कि 15वीं शताब्दी के मध्य से लेकर 16वीं शताब्दी के शुरुआत तक lodi dynasty का दिल्ली पर शासन था। तो अगर हम मैप में देखेंगे तो उत्तर भारत में दिल्ली सल्तनत, यहां राजस्थान में मेवाड़ और अन्य राजपूत स्टेट्स, गुजरात सल्तनत जिसको लास्ट lecture में डिस्कस कर लिया था, Malwa के बारे में आज डिस्कस करेंगे, बंगाल कर चुके हैं हम डिस्कस, शर्कीज, यहाँ असम में अहोम्स, इन सबको हम डिस्कस कर चुके हैं। दक्षिण में बहमनी और विजयनगर, इन पर एक अलग से lecture में हम डिस्कशन करने जाएंगे। अब आगे बढ़ें उससे पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां देना चाहता हूं। मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ आपको इन टेलीग्राम चैनल्स पर मिल जाएंगे, तो इन टेलीग्राम चैनल्स को सर्च करके इनको ज्वाइन कर लो। जिस तरह से सब कुछ आपको स्क्रीन पर लिखा हुआ नजर आता है, हाईलाइटेड, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अंडरलाइन, वो सब कुछ आपको वैसा का वैसा पीडीएफ के रूप में मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। Unacademy ऐप पर आप मुझे फॉलो कीजिए, वहां पर मैं एमसीक्यू क्लासेस डिस्कस करता हूं। अभी पॉलिटी के एमसीक्यूज को हम डिस्कस कर रहे हैं। और प्लस प्लेटफॉर्म पर आज से एक नया कोर्स शुरू हो रहा है, हिस्ट्री आर्ट एंड कल्चर के 1 ईयर करंट अफेयर्स। तो ये 4 दिन का कोर्स है, इसमें 4 लेक्चर्स होंगे, 3:30 पीएम इसका टाइम है। लिंक नीचे पहले कमेंट में दिया गया है, you can join this. Unacademy plus platform पर UPSC की तैयारी आप कर सकते हैं लाइव क्लासेस के माध्यम से। देश के बेस्ट एजुकेटर्स यहां पर लाइव पढ़ाते हैं, तो इनसे पढ़ने के लिए आप Unacademy प्लेटफॉर्म से जुड़िए। अन्य बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो यहां पर आपको मिल जाएंगे। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में वन ऑन वन मेंटरशिप भी प्राप्त होगी। इस वक्त 10% की जगह 20% डिस्काउंट मिल रहा है। कभी-कभी ये लिमिटेड ऑफर आता है जिस जब हम आपको 20% डिस्काउंट ऑफर करते हैं, तो अभी आपको 50,000 से भी कम प्राइस में 1 ईयर सब्सक्रिप्शन, जिसमें जीएस, ऑप्शनल, सीसैट, मेंस के अलग से बैचेस, सब कुछ मिलेगा। You will get everything together at one place. बाकी आप जहां पर भी ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस लेते हैं वहां जनरली लोग जीएस पढ़ाते हैं, उसके अलावा आगे आपको नहीं पढ़ाया जाता है। जीएस के बाद आपका दामन छोड़ देते हैं ज्यादातर इंस्टीट्यूट्स। यहां पर ऐसा नहीं है, we will hand hold you till the interview stage. वहां तक आपको इंटरव्यू स्टेज तक हम आपको पूरी तरह से हेल्प करते हैं। एंड यहां पर 50,000 रुपीज का जो ये ऑफर है, this is right now till 19th of May, 20% discount is ongoing if you use the code Mahipal. नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है कि आप कोर्स को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, कैसे अवेल कर सकते हैं। ये सारे कोर्सेज रेगुलर बैचेस में चलते हैं, तो आप अगर मान लीजिए आज सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आप 18 मई से जो स्टार्ट हो रहा है बैच, इसको ज्वाइन कर लो। तो 2024 के लिए हमारा एक 2 ईयर बैच कोर्स स्टार्ट हो रहा है।
तो इस बैच में आपकी शेड्यूल के अनुसार क्लास चलेंगी, पूरा एक वन ईयर का टू ईयर का शेड्यूल आपको थमा दिया जाएगा, उसके अनुसार ही क्लासेस चलती हैं जिसमें मैं और अन्य एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे। तो ये बैच कोर्स का फायदा है। सारे कोर्सेज ईएमआई ऑप्शन पर अवेलेबल रहते हैं, इनको भी आप यूज कर सकते हैं। If you want you can go for the EMI option, otherwise you can pay as you like. CSE assure के तहत आपको दो साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर एक साल का एडिशनल वैलिडिटी फ्री मिलेगा अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता। हम तो यही चाहेंगे कि आपको वैलिडिटी की आवश्यकता ना पड़े। कोई भी डाउट है आपको कोर्स से संबंधित, कितना परसेंटेज मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है, कैसे अवेल करना है, ईएमआई कैसे लेना है, ये सारे डाउट्स आपके इस फोन नंबर पर क्लियर हो जाएंगे। सुबह दस से सात बजे के बीच में आप इस नंबर पर कभी भी कॉल कीजिए, seven eight two five eight six zero zero nine five. In case अगर कोई फोन नहीं उठाता है तो आपको कॉल बैक आ जाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि लाइन्स बिजी हैं तो फिर आपको कॉल बैक तुरंत आ जाएगा विद इन वन आवर, तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अब आ जाते हैं हम दिल्ली की सल्तनत टाइम पीरियड में। तो सैयद रूलर्स के बारे में मैंने आपको पिछले lecture में बताया था। सैयद रूलर्स क्या थे? बेसिकली वो तैमूर के वसाल्स थे, तैमूर डायनेस्टी के अधीन वो यहां पर शासन कर रहे थे। और सबसे बड़ी बात यह है कि सैयद डायनेस्टी इतनी कमजोर थी कि इन्हें कई बार अफगान्स की मदद लेनी पड़ी। सो सैयद डायनेस्टी के टाइम पर एक अलग ही ट्रेंड शुरू होता है। बहुत सारे अफगान्स को बुलाया जाता है अफगानिस्तान वाले एरिया से भारत में सेटल होने के लिए, और उन्हीं में से एक अफगान लीडर था बहलोल लोधी। सो बहलोल लोधी जो है ये आते हैं और यहाँ पर धीरे धीरे एक गवर्नर के पद तक पहुंच जाते हैं। इन्हें पहले सरहिंद का इक्ता दिया गया था, सरहिंद जो आज के समय पंजाब में है, यहाँ पर ये गवर्नर के रूप में थे। और बहलोल लोधी को ये बहुत ही मुश्किल टास्क दिया गया कि पंजाब वाले क्षेत्र में खोखार से जाकर लड़ाई लड़ो। तो खोखार एक ट्राइब है जो पंजाब में कई डायनेस्टीज को, चाहे वो सल्तनत हो चाहे उसके पहले वाले रूलर्स हो, उन सभी को परेशान करते रहे थे। मतलब परेशान क्या करते थे, उन्हें अपना इंडिपेंडेंस चाहिए था। तो खोखार्स ने बहुत बार विद्रोह करने की कोशिश करी और खोखार्स बहुत ही फियर्स वॉर लाइक ट्राइब थे, तो उन्हें हराना काफी मुश्किल होता था। बहलोल लोधी ने यह काम कर लिया था और इसके कारण बहलोल लोधी की इज्जत सल्तनत टाइम पीरियड में काफी बढ़ जाती है और इनका पद बढ़ जाता है, इनको ज्यादा हाई पोस्ट पर और बिठा दिया जाता है। Okay, so he fought these wars against the Khokhars. लेकिन जब बहलोल लोधी ने ये लड़ाई जीती तो बहलोल लोधी को लगने लगा कि मैं खुद ही क्यों ना सैयद सुल्तान को हटाकर खुद सुल्तान बन जाऊं। तो पूरे पंजाब पर बहलोल लोधी का एक छत्र शासन हो गया था। He was under the Sayyid dynasty, लेकिन अब पावर इतनी बढ़ चुकी है कि अब उन्हें लगता है कि क्यों ना मैं ही सुल्तान बन जाऊं। इसी समय Malwa ने दिल्ली पर हमला कर दिया। तो Malwa के सल्तनत ने दिल्ली पर हमला किया और दिल्ली सुल्तान के पास इतनी आर्मी भी नहीं थी कि अपने आप से इस हमले से लड़ पाए। तो सैयद सुल्तान ने बहलोल लोधी को चिट्ठी लिखी और बोला जल्दी से अपनी सेना लेकर आओ। बहलोल लोधी सेना लेकर दिल्ली आए, उसके बाद वो वापस जाते ही नहीं है। He stays there for now. और सैयद सुल्तान चुपचाप रिटायर हो जाते हैं। जी हाँ, कोई खून खराबा नहीं होता है, सैयद सुल्तान को मारा नहीं जाता है। ये सैयद सुल्तान जो है जाकर अपने आप को रिटायर कर लेते हैं और रिटायरमेंट के जीवन जीते जीते मर जाते हैं। एंड इन 1451 Bahlol Lodhi crowns himself as the Sultan of Delhi. Officially 1451 में बहलोल लोधी अपने आप को सुल्तान घोषित कर देते हैं, लेकिन इस समय तक सल्तनत काफी कमजोर हो गई है। सल्तनत इतनी बड़ी नहीं है जितनी आपको यहाँ इस मैप में नजर आ रही है। इनफैक्ट यहाँ पर शर्की डायनेस्टी काफी बड़े एरिया पर रूल कर रही थी। आज का जो उत्तर प्रदेश का ईस्टर्न और सेंट्रल वाला पार्ट है, यहाँ पर फिर राजपूत स्टेट सारे इंडिपेंडेंट हो चुके थे after the Tughlaq dynasty downfall. Tughlaqs के बाद में सारे राजपूत इंडिपेंडेंट थे, दिल्ली सल्तनत का इन पर कोई कंट्रोल नहीं था। In fact Mewar was a resurgent kingdom now. अभी बात करेंगे मेवाड़ की कुछ ही मिनट बाद। तो मेवाड़ बहुत पावरफुल हो रहा था, Malwa सल्तनत पावरफुल, गुजरात इंडिपेंडेंट, यहाँ पर बंगाल बहुत बड़ा पावर बन चुका था। तो दिल्ली सल्तनत का रूल मेजर इसी एरिया में अब बचता है। इस सिचुएशन को ठीक करने की Lodhis ने कोशिश करी, तो आइए Lodhis के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो lodi dynasty की खासियत यह है कि ये तुर्क नहीं है, ये अफगान है। याद करो हमने स्टार्टिंग में बात करी थी कि तुर्क्स में, अरब्स में और अफगान्स में क्या फर्क था। तो अब ये अफगान्स हैं, these are Afghans, these are not Turks. तो एक रेवोल्यूशन आया था जब स्लेव डायनेस्टी के बाद खलजी डायनेस्टी पावर में आती है, तो खलजीज इतने ऊंचे ओहदे के तुर्क नहीं थे, but that is why it is called as the Khalji revolution. और यहां पर भी एक प्रकार का रेवोल्यूशन है, हालांकि हिस्ट्री में इसको लोधी रेवोल्यूशन कोई नहीं कहता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि ये बहुत बड़ी बात थी कि तुर्क्स की जगह अब अफगान शासन कर रहे हैं। अभी तक अफगान मोस्टली क्या करते थे, सेना में होते थे, they were warriors, they were part of the armies, उन्हें कभी प्रशासन में एकदम हाईएस्ट पोजीशन नहीं मिलती थी। They were there in administration, senior governor वगैरह कोई कभी बन जाता था, जैसे बहलोल लोधी बन गए, लेकिन सुल्तान कोई नहीं बना था। और जो नोबिलिटी थी वो मोस्टली अभी भी तुर्क थी, तुर्क उसको डोमिनेट करते थे। जितने भी सीनियर नोबल्स थे दरबार में सल्तनत के अधीन, वो सारे तुर्क हुआ करते थे। लेकिन अब रिवर्स हो गया है, अफगान्स टॉप पोजीशन पर आ गए हैं और इसका फायदा lodi dynasty का अफगान्स को बहुत होता है। तो lodi dynasty जब पावर में आती है तो वो और अफगान्स को बुलाना शुरू करते हैं, फोन घुमाते हैं अपने रिश्तेदारों को, बोलते हैं कि हाँ भैया आ जाओ, अब हम यहाँ पावर में हैं, आप भी आकर बसो, बस जाओ यहाँ पर, we need people like you, अच्छे सैनिकों की जरूरत है, अच्छे मिलिट्री कमांडर्स की जरूरत है। तो ज्यादा से ज्यादा अफगान माइग्रेशन अभी चलता रहता है and a huge number of Afghans come and settle in India, specially in Uttar Pradesh, Bihar, इस एरिया में आकर बसना शुरू होते हैं, खास करके शर्की डायनेस्टी को जब हरा दिया जाता है। और अफगान्स जो हैं वो पूरे इंडिया में फैल जाते हैं। इनफैक्ट Malwa में भी एक अफगान डायनेस्टी रूल करने के लिए आ जाती है, अभी उसकी चर्चा करेंगे। बहमनी सल्तनत में भी कई अफगान्स रूल करते हैं। तो अब अफगान्स का डोमिनेंस आ जाता है आफ्टर 15th century, उसके पहले अभी तक सारे तुर्क थे। In Lodhi dynasty there are only 3 sultan, तीन ही है, नाम याद करना बहुत आसान है। बहलोल लोधी, लंबा टाइम पीरियड है इसका, 1451 से 89। Sikander Lodhi, इनका शासनकाल 89 से 1517, so he was very powerful और lodi dynasty अपने चरम पर थी इनके टाइम पीरियड में, ठीक है, 1489 टू 1517 टाइम पीरियड याद रखिएगा। Sikander Lodhi का बार बार नाम आएगा आगे इस lecture में, क्योंकि इनके बहुत सारे अन्य राजाओं के साथ कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। इब्राहिम लोधी इस डायनेस्टी के सबसे कमजोर शासक हैं, 1517 से 26 का इनका छोटा सा शासनकाल है।
He is the last ruler of Delhi Sultanate and Lodhi dynasty. अब आप देखिए कि डायनेस्टी कितनी कमजोर हो गई है, सल्तनत कितनी कमजोर हो गई है। मामलुक्स के टाइम पर इतना एरिया था, खिलजी के टाइम पर पूरा नॉर्थ इंडिया इनके कब्जे में था, तुगलक डायनेस्टी के समय तक दक्षिण भारत तक एक बार सल्तनत का रूल चला गया था, हालांकि ज्यादा लंबा नहीं चला था, कुछ ही सालों बाद फिर से ये सारा एरिया इंडिपेंडेंट हो जाता है। लेकिन lodi dynasty में तो mainly they are ruling over the Gangetic river valley, तो गंगा नदी वाला जो पूरा क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और थोड़ा सा इंडस नदी वाला जो पंजाब का क्षेत्र है, यहाँ पर ये रूल कर रहे हैं। नॉर्थ इंडिया भी पूरी तरह से lodi dynasty के शासन में नहीं आया और उसका कुछ रीजन है। उसका रीजन, उसका कारण ये है कि जो रीजनल पावर्स हैं ये ताकतवर हो जाते हैं। अब बहलोल लोधी के बारे में कुछ बेसिक डिस्कशन कर लेते हैं। बहलोल लोधी का सबसे बड़ा चैलेंज ये था शर्की डायनेस्टी। तो पिछले lecture में जिस शर्की डायनेस्टी के बारे में मैंने आपको बताया था, ये लगातार दिल्ली को चैलेंज कर रहे थे। तो शर्कीज यहाँ पर ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में जौनपुर से रूल करते थे और शर्कीज का टारगेट था कि दिल्ली को जीत लिया जाए और बहलोल लोधी चाहते थे कि शर्कीज को हरा दिया जाए। तो इन्होंने अफगान्स को यहाँ इन्वाइट किया। रोह नाम की एक जगह है, वहां से अफगान्स को बुलाया गया और यही रोह, आगे रोह से आए हुए लोग कहलाए रोहिल्ला। तो रोहिल्ला अफगान्स जो हैं ये इस समय यहाँ पर बड़ी संख्या में आते हैं और इनको आर्मी में शामिल किया गया और इनकी मदद से अल्टीमेटली जौनपुर सल्तनत या शर्की डायनेस्टी को हरा दिया जाता है। ठीक है, और यहाँ पर एडवर्टाइज किया गया था कि भारत आओ, भारत आकर आप गरीबी मिटा दोगे और यहाँ पर आपको बहुत अच्छी वो भी मिलेगी, नौकरी मिलेगी, I will give you power, I will give you higher ascendancy, आप ऊंचे पदों पर आप आसीन रहेंगे। तो अब टाइम आ गया है कि अफगान्स यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा संख्या में आकर बसना शुरू हो। तो देखिए 500 सालों में दुनिया कैसी बदल जाती है। 500 साल पहले भारत लोग आना चाह रहे थे कि यहाँ पर आएंगे, यहाँ अच्छी जॉब मिलेगी, गरीबी से निजात पाएंगे। आज थोड़ा सा उल्टा हो गया है। आज अगर कोई ज़्यादा अच्छा पैसा कमाना चाह रहा है या अच्छी नौकरी करना चाह रहा है तो they want to go outside India. तो एक ट्रेंड है, not everyone but many people do migrate for jobs and better education etcetera. तो समय समय का फेर है। 400 साल पहले अमेरिका में कुछ नहीं था, शिकार विकार करते थे, तीर कमान लेकर लोग घुमा करते थे 400 साल पहले यूएस में। आज टेक्नोलॉजिकली बहुत एडवांस देश है। तो 300-400 सालों में दुनिया बदल जाती है, कुछ पता नहीं रहता है। हिस्ट्री इसीलिए पढ़ना काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है। Coming back to our topic, तो अफगान्स जब बड़ी संख्या में यहाँ आए तो इससे बहलोल लोधी और लोधी सल्तनत को फायदा मिला। जौनपुर इन्होंने जीत लिया, अल्टीमेटली 1479 में जौनपुर को ये हरा देते हैं और अफगान्स को बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशंस ऑफ पावर देते हैं। और इसका रीजन, इसका आगे चलकर एक इंपैक्ट हिस्ट्री पर यह आएगा कि सूरी डायनेस्टी जब पावर में आएगी तो वो कहां से उठती है? बिहार से। So Sher Shah Suri was originally from Bihar region. तो ये बिहार में अफगान्स कहां से आए? ये यहीं से आए थे। बहलोल लोधी के टाइम पीरियड में बड़ी संख्या में अफगान्स को यहाँ पर, अफगान्स के बड़े संख्या में भारत आने से इंडिया की मुस्लिम सोसाइटी में भी बड़े बदलाव आते हैं, क्योंकि यहाँ पर पहले दो ही बड़े ग्रुप्स थे। एक जो तुर्क आए थे वो अपने आप को हायर नोबिलिटी का मानते थे और जो इंडिया में कन्वर्टेड मुस्लिम्स थे उन्हें थोड़ा सा लोअर लेवल पर ट्रीट किया जाता था, सोसाइटी में उच्च पदों पर स्थान नहीं दिया जाता था। जहां भी दिया गया वो स्पेशली हिस्ट्री में मेंशन किया जाता है, जैसा कि मैंने भी आपको बताया था पिछले कुछ लेक्चर्स में तुगलक्स एंड खिलजीज के टाइम पीरियड में।
एनीवेज, तो बहलोल लोधी की जब डेथ होती है तो अफगान्स में एक ट्रेडिशन होता है कि साम्राज्य बराबर बांटा जाता है बच्चों में या भाइयों में, तो वहां पर कोई एक किंग नहीं होता है। अफगान्स में एक ट्रेडिशन है कि सुल्तान को दूसरों से ऊपर नहीं माना जाता। आपको याद होगा घोरी भी अपने भाई के साथ मिलकर रूल करता था, दे वर इक्वल्स। ऐसा नहीं कि घोरी अपने आप को दूसरों से बहुत ऊपर मानेगा। तो वो चीज चेंज करने की कोशिश किसने करी थी याद है? स्लेव डायनेस्टी में Balban tried to change this, he said कि नहीं ये तुर्कानी चिहलगानी से मैं थोड़ा ऊपर हूं। तो बहलोल लोधी ने भी अपने डेथ के बाद यही किया, अपने बेटों के बीच में पूरा साम्राज्य बांट दिया। उसका एक बेटा था Sikander Lodhi. सिकंदर खुश नहीं थे, वो सोचते थे कि मेरा नाम सिकंदर है लेकिन मिला मुझे छोटा सा किंगडम। तो इन्होंने अपने भाइयों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और काफी स्ट्रगल के बाद पूरे दिल्ली सल्तनत पर अपना कब्जा जमा दिया। बाकी जितने भी क्लेमेंट थे, जो भी अधिकार जमा रहे थे साम्राज्य पे, उनको दरकिनार कर दिया या लड़ाई में हरा दिया। ये बहलोल लोधी के टाइम का एक सिक्का है। आप एक चीज नोटिस करेंगे, खिलजी और तुगलक डायनेस्टी के कॉइन्स के कंपैरिजन में क्वालिटी ऑफ कॉइन्स थोड़ी सी डाउन आई है। इससे पता चलता है कि साम्राज्य इतना समृद्ध नहीं था। Sikander Lodhi is the most powerful Lodhi ruler. इनके समय में lodi dynasty का पावर अपने चरम पर था। अब इनके कंटेम्प्रेरी राजाओं के नाम याद रख लेना, Mahmud Begada of Gujarat, Rana Sanga of Mewar, इनका नाम अभी आगे आ जाएगा। और इन दोनों के साथ भी इनके पैरेलल टाइम पीरियड के कई किस्से हैं, किंवदंतियां हैं, जिनमें जाने का अभी हमारे पास समय नहीं है। UPSC का जो सिलेबस है we will stick to that. अब अफगान सरदार्स में ट्राइबल इंडिपेंडेंस का कल्चर था, जिसके कारण कोई भी नोबल सुल्तान को बहुत ज्यादा बड़ा आदमी नहीं मानता था। वो कहते थे ठीक है तुम हम में ही सही एक हो, you are equal to us, तुम्हें बस शासन करने का सौभाग्य प्राप्त हो गया है। तो Sikander Lodhi tried to change that. उन्होंने कोशिश करी कि सुल्तान को उस नजर से देखा जाए जैसे ये सबसे ऊपर है। तो सेम काम जो बलबन ने किया था, ये यहाँ पर Sikander Lodhi ने भी अपने टाइम पीरियड में करने की कोशिश करी। जिसे भी जागीर अलॉट करी जाती थी, इक्ते अलॉट किए जाते थे, उन्हें मजबूर किया गया कि तुम आकर रेगुलरली अकाउंट सबमिट करोगे और सल्तनत में सामने आकर सर झुकाओगे, और अगर कोई भी पैसा वगैरह बीच में खा जाता है, करप्शन करता है, तो उसको बहुत स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दी जाती थी। तो इस तरह से Sikander Lodhi ने एडमिनिस्ट्रेशन को काफी अच्छे से चलाया, because Bahlol Lodhi का ज्यादातर समय लड़ाई लड़ने में चला गया था। Sikander Lodhi को टाइम मिला finally that he could move the administration into an efficient manner. न्याय को लेकर बहुत फेमस थे Sikander Lodhi, अपने जस्टिस को लेकर ही वाज लेजेंडरी, और कई सारे रॉबर्स को, बैंडिट्स को इन्होंने, इनके एडमिनिस्ट्रेशन ने खत्म कर दिया ताकि व्यापार वापस बढ़ सके। एक्चुअली हुआ क्या कि सोसाइटी में तुगलक डायनेस्टी के खत्म होने के बाद सिक्योरिटी इतनी थी नहीं, तो चोरी चकारी लूट ये सब काफी बढ़ गया था। तो 15th century का जो शुरुआत वाला टाइम पीरियड है, सैयद डायनेस्टी वाला, that was not a very good time period for Delhi. In fact Delhi 200 साल तक वो तैमूर के इन्वेजन से उबर नहीं पाई थी। तो सेफ्टी सिक्योरिटी ना होने के कारण व्यापार ऑटोमेटिकली डाउन हो जाता है। Sikander Lodhi को ये समझ में आ गया था, that is why he tried to make the highways very safe. फिर Sikander Lodhi का एग्रीकल्चर में बहुत इंटरेस्ट था, एग्रीकल्चर के लिए काफी कुछ किया गया, एसेंशियल कमोडिटीज का प्राइस सस्ता रखा गया या मार्केट्स को रेगुलेट करने की कोशिश करी। अनाज जब शहरों में आता है तो उस पर एक ऑक्ट्राई ड्यूटी लगती थी, वो हटा दी गई।
और गजे सिकंदर नाम का एक नया यार्ड का मेजरमेंट लाया गया। तो अप्रोक्सीमेटली ये होता है नौ स्क्वायर फुट जितना होता है, जहां तक मेरी जानकारी है। इसके कुछ विरोधाभासी मेरे को नंबर्स मिले हैं हिस्ट्री में जहां तक मैंने सर्च किया, लेकिन गजे सिकंदरी जो है ये उस समय एक स्टैंडर्ड मेजरमेंट बन जाता है और मुगल टाइम पीरियड तक, इनफैक्ट अकबर के टाइम पीरियड तक यही गजे सिकंदरी का इस्तेमाल होता है। तो गज आज भी होता है उत्तर भारत में, गज is used as the denomination for area, square feet की जगह गज ही होता है। खास करके आप दिल्ली या फिर पंजाब साइड में जाएंगे तो वहां पर ये गज आज भी यूज होता है, ठीक है। तो गज ए सिकंदरी was introduced by the administration of Sikander Lodhi. फिर रेंट रोल्स को प्रिपेयर किया गया, यानी कि लिखित में रखा गया कि ये वाला खेत इस व्यक्ति को दे रखा है, इसका इतना रेंट है। तो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स को पूरा अच्छे से रिवैम्प किया गया और ये वाले रिकॉर्ड्स आगे चलकर शेरशाह सूरी ने भी इस्तेमाल किए थे। इनका जिक्र किया है शेरशाह सूरी के एडमिनिस्ट्रेशन ने कि Sikander Lodhi के टाइम पीरियड के जो रेंट रिकॉर्ड्स हैं वो हमारे काफी काम आए। Sikander Lodhi ने कुतुब मीनार को भी रिपेयर कराया। पंद्रह सौ तीन के आसपास कुतुब मीनार में कुछ स्ट्रक्चरल डैमेज हो जाता है जिसे Sikander Lodhi के द्वारा रिपेयर करवाया जाता है। तो अब आपको याद रखना है कि चार ऐसे सुल्तान हैं जिन्होंने कुतुब मीनार में अपना कुछ योगदान दिया है। Number one was Qutubuddin Aibak. Aibak ने बनवाना स्टार्ट किया लेकिन वो केवल एक मंजिल बनवा पाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हो गई थी। उसके बाद इल्तुतमिश कंप्लीटेड दिस मीनार। इल्तुतमिश ने पूरी मीनार को कंप्लीट किया था। Okay, so he was the second sultan that was involve. Number two. तीसरा कौन है? फिरोज तुगलक, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक ने ये ऊपर की जो दो मंजिल है ये बिजली गिरने से टूट गई थी, डैमेज हो गई थी, तो इनको पूरा रिपेयर करवाया गया था और ये फिरोज शाह तुगलक ने पूरी रिवैम्प करा दी। इल्तुतमिश ने बनवा तो दिया था पूरा, लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने ऊपर की जो दो स्टोरीज हैं उनको रिपेयर करवाया। ओके, और आज भी अलग ही नजर आती है, इनमें व्हाइट मार्बल का इस्तेमाल है, तो वो व्हाइट मार्बल का यूज थोड़ा बढ़ा दिया गया। And fourth and the last one was Sikander Lodhi. तो Sikander Lodhi ने फाइनली इसमें कुछ रिपेयर करवाए। अब ये मत पूछना एग्जैक्टली क्या रिपेयर करवाए, इतना डिटेल ना तो UPSC पूछता है कि कौन सी ईंट कहाँ लगाई गई है, बस नाम याद कर लो, बहुत होता है कि फिरोज शाह तुगलक और उसके बाद फाइनली Sikander Lodhi ने इसमें कुछ रिपेयर करवाया था। That's it. After this time period Qutub Minar में नेक्स्ट बड़ा रेनोवेशन सीधा अंग्रेजों ने करवाया है। अंग्रेजों ने भी उसमें भी मीनार को रिपेयर नहीं किया था, उन्होंने आसपास का जो पूरा एरिया है उसको थोड़ा सा बेहतर बना दिया था, खंडर जैसा था पड़ा था ये, तो अंग्रेजों ने इसको थोड़ा सा रिवैम्प किया था इन नाइनटीन सेंचुरी। Sikander Lodhi के रिलीजियस पॉलिसी की अगर हम बात करें तो Sikander Lodhi का time period was a very orthodox rule. तो ऑर्थोडॉक्स रूलर के रूप में देखा जाता है and he is a bigot. Bigot का मतलब एक ऐसा रूलर है जो केवल एक धर्म को फॉलो कर रहा है और दूसरे धर्मों को बिल्कुल टॉलरेट नहीं कर रहा है। Sikander Lodhi became such kind of a ruler. इसके पीछे हिस्टोरियंस ये रीजन बताते हैं कि Sikander Lodhi की मां एक हिंदू थी, तो कई बार इन पर आरोप लगाए जाते थे इनकी नोबेलिटी के द्वारा, मतलब डायरेक्टली मुंह पर नहीं बट दबे मुंह कई लोग कहते थे कि अब इनकी मां हिंदू है तो ये इस्लाम के प्रति इतना कमिटेड रूलर नहीं है, ये सुल्तान सच्चा मुस्लिम शासक नहीं है। तो अब वो होता है ना अक्सर कि कभी किसी दोस्त को आप कह दो कि अरे तुझे बाइक चलानी नहीं आती, तो दूसरा आपको स्टंट मार के दिखाना शुरू कर देगा। तो वही सिचुएशन यहाँ होती है। Sikander Lodhi ये प्रूव करने के लिए कि मैं इस्लाम के प्रति कितना कमिटेड हूँ, he starts a very orthodox and very bigoted policy towards non Muslims. तो हिंदूज पर जजिया लागू कर दिया गया। जजिया एक ऐसा टैक्स था जो नॉन मुस्लिम्स को देना होता है, लेकिन ये टैक्स कभी होता है कभी नहीं होता है, it depends on the ruler. अगर राजा या सुल्तान की मर्जी है तो वो लगा देगा जजिया, कई बार हटा भी दिया जाता था, लेकिन जब ज्यादा पैसों की जरूरत है तो फिर से लगा दिया। फिर कई मंदिरों को डिस्ट्रॉय किया गया, जिनमें सबसे फेमस है कांगड़ा में नागरकोट मंदिर जो है, ठीक है, वज्रेश्वरी देवी का मंदिर है, बहुत फेमस। इस मंदिर को तोड़ा गया था Sikander Lodhi की आर्मी के द्वारा। अब ऐसा नहीं है कि मंदिर तोड़ना कोई जरूरी होता था, लेकिन just to impose that religious superiority कई बार सल्तनत की आर्मीज ने मंदिर इसी कारण से तोड़े थे। फिर शरिया लॉ को बहुत स्ट्रिक्टली लागू किया गया टू द लेटर. सो शरिया मुस्लिम्स के लिए भी बहुत स्ट्रिक्टली लागू किया गया, जैसे कि मुस्लिम्स को ही मना कर दिया कि आप ये पीर और इनकी दरगाहों पे जो जाते हैं ये बंद कीजिए, यानी कि जो सूफी दरगाहों पे जो मुस्लिम्स जाते थे उसके लिए भी इन्होंने बैन लगा दिया Sikander Lodhi ने कुछ समय के लिए। So he was a very orthodox ruler Sikander Lodhi. फिर राजपूत किंगडम्स के साथ इनकी लगातार लड़ाई होती है, तो ग्वालियर, चंदेरी, धौलपुर, ये जो किंगडम्स थे दिल्ली के बिल्कुल पास में, एकदम ये रिंग फेंस टाइप दिल्ली और आगरा को घेरे हुए हैं, इनके साथ लगातार कंटिन्यूअसली राजपूत स्टेट्स के साथ लड़ाई चल रही थी और इन लड़ाइयों में कई हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया और जो एरिया इनके कंट्रोल में आया उसमें हिंदूज पर बहुत रिस्ट्रिक्शन लगाए गए। Sikander Lodhi ने कैपिटल शिफ्ट कर लिया था आगरा, 1506 में आगरा कैपिटल शिफ्ट किया जाता है दिल्ली से। तो ये पहली बार होता है कि आगरा कैपिटल बना है। अब आगे हम देखेंगे कि मुगल टाइम पीरियड में भी आगरा बहुत लंबे समय तक कैपिटल रहा था, कभी दिल्ली भी होता है, लेकिन अभी for the next 150 years Agra will be the most important city in India. ठीक है, 1648 में शाहजहां फाइनली आगरा से वापस दिल्ली कैपिटल शिफ्ट कर देते हैं। उस समय तक, अभी लगभग 150 साल तक ये सबसे महत्वपूर्ण शहर, शहर रहेगा उत्तर भारत में। आगरा कैपिटल शिफ्ट करने के पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है कि आगरा जो कि दिल्ली से लगभग 200 किलोमीटर की दूरी पर है, आगरा से आप राजस्थान और Malwa पे अटैक बड़ी आसानी से कर सकते हैं। It is geographically closer, तो आर्मी को मोबिलाइज करना आसान है, कोई अटैक हो रहा है तो उसे रोकना आसान है, तो इसीलिए आगरा थोड़ा सा और इंटीरियर में शिफ्ट है and that is why it was chosen as the new capital. तो Malwa, गुजरात, राजस्थान, इन सबको अपने नजर में रखने के लिए और इनसे बचने के लिए भी, इनसे लगातार अटैक हो रहे थे, हमले हो रहे थे, इन हमलों को रोकने के लिए आगरा कैपिटल शिफ्ट किया जाता है। ओके, आगरा में एक बहुत पुराना किला था, लेकिन वो इतने अच्छे स्थिति में नहीं था। उस किले को रेनोवेट किया गया, रिपेयर करवाया गया और इसे आज हम रेड फोर्ट के नाम से जानते हैं। तो आगरा का जो लाल किला है, इसके रेनोवेशंस और इसमें आज का जो कंस्ट्रक्शन आपको नजर आता है वो Sikander Lodhi ने स्टार्ट करवा दिया था। बाद में अकबर ने भी इसमें काफी काम करवाया। Akbar led to a lot of new developments in the in that Red Fort, लेकिन शुरुआत Sikander Lodhi ने कर दी थी। पर ऐसा नहीं कि किला मौजूद नहीं था, किला तो था, किला तो था। Agra was a important city even before, it was a big trading centre as well. तो आगरा का किला था, पर उसको कैपिटल के रूप में डेवलप करने का काम Sikander Lodhi ने शुरू किया।
आगरा कैपिटल शिफ्ट करने के बाद Sikander Lodhi ने राजस्थान और आसपास के पड़ोसी राज्यों के कई राजाओं को अपने इन्फ्लुएंस में लेने की कोशिश करी। फॉर एग्जाम्पल राजस्थान में नागौर की जो एक छोटी सी सल्तनत थी उसको अपने प्रोटेक्शन में लेकर आए। कोशिश करी कि रणथंबोर, जहां पर चौहान्स का रूल था, वो Malwa से अपनी एलिजियंस शिफ्ट कर ले। So Ranthambore at that time was under the allegiance of Malwa. तो Malwa एक रीजनल सुपर पावर था, तो उसी के अधीन रणथंबोर थे। तो they wanted to shift their allegiance, लेकिन इसमें भी सफल नहीं हो पाए Sikander Lodhi. After his death his son Ibrahim Lodhi, उनका बेटा इब्राहिम लोदी यहाँ पर गद्दी पर बैठ जाता है। और इब्राहिम लोदी की प्रॉब्लम ये थी कि उनका नेचर बड़ा एरोगेंट था। वो ठीक से अपने नोबल से, अपने मंत्रियों से बात नहीं करते थे, उनको इंसल्ट कर दिया करते थे। और इस तरह से जो बिहेवियर है उससे ना तो नोबिलिटी खुश थी, ना उनके मंत्री खुश थे। और जिसने बगावत करने की कोशिश करी उसको सीधा मौत के घाट उतार दिया। There was no punishment, nothing, सीधा डेथ। इन्हीं सीनियर नोबल और गवर्नर में एक व्यक्ति था दौलत खान लोधी। दौलत खान लोधी पंजाब का सूबेदार या गवर्नर था। दौलत खान के सपने थे कि मैं सुल्तान बनूंगा, सेम बहलोल लोधी वाला सपना ये भी पाले हुए था, लेकिन अकेले अपने दम पर सुल्तान बनना इसके लिए पॉसिबल नहीं था। तो बहलोल दौलत खान ने ये देखा कि किससे मदद ली जाए। तो इन्होंने देखा कि राणा संग्राम सिंह है, यहाँ मेवाड़ के रूलर, ये काफ़ी पावरफुल हैं, Malwa है, लेकिन इनसे मदद लेने में दिक्कत आएगी, ये डायरेक्टली सल्तनत के दुश्मन है, तो इनसे कैसे बात करें। तो पड़ोस में यहाँ पर अफगानिस्तान में एक अभी अभी नया नया यंग राजा आकर बैठ गया था, उसका नाम था बाबर। तो Babur was originally from Central Asia. Central Asia से निकलकर उसने अपने आप को काबुल में एस्टैब्लिश कर लिया था और बाबर से मदद मांगी जाती है। तो दौलत खान लोधी चिट्ठी लिखते हैं बाबर को और कहते हैं कि आओ आप इंडिया पर हमला करो, क्योंकि इब्राहिम लोधी से ना तो उसके मंत्री खुश हैं और पड़ोस में लड़ाई चल रही है, Rana Sanga ने अभी अभी इनको हराया है तो ये काफ़ी कमज़ोर हैं, तो परफेक्ट टाइम है, आप आकर हमला कर सकते हो। तो बाबर ने इन्विटेशन इनका ले लिया और आकर बैटल ऑफ पानीपत लड़ी। किसके साथ? इब्राहिम लोधी से। And Ibrahim Lodi died in this battle. Ibrahim Lodi versus Babur, ये होती है first battle of Panipat. Panipat कहाँ है? दिल्ली से लगभग 100 किलोमीटर नॉर्थ में है। तीन बैटल ऑफ पानीपत होंगी इतिहास में, उसमें से ये पहली है। It was fought between Babur on one side and Ibrahim Lodi on the other side. यहाँ पर इब्राहिम इब्राहिम लोधी की डेथ हो जाती है मैदान पर और उसके बाद बाबर अपने आप को दिल्ली में एस्टैब्लिश कर देता है और मुगल डायनेस्टी की स्थापना होती है। मुगल डायनेस्टी Sultanate period से अलग है, तो यहाँ 1526 में एक इंपॉर्टेंट समय काल समाप्त हो जाता है। अब उस समय किसी ने बताया नहीं था कि ये Sultanate period खत्म हो गया है, लेकिन हिस्टोरियंस जब बाद में इसको पढ़ते हैं, हम इसे एनालाइज करते हैं, तो अब इसको हम विभाजित कर देते हैं अलग अलग कालखंड में। तो ये सल्तनत टाइम पीरियड जो शुरू हुआ था कब? 1294 से, जब स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत नहीं हुई थी, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक को यहाँ का गवर्नर बना दिया गया था। तो उस समय से बैटल ऑफ तराइन के बाद से जो Sultanate period शुरू हुआ है, ये लगभग 330 साल का टाइम पीरियड अब समाप्त होता है और मुगल डायनेस्टी की अब स्थापना होगी और next 200 years will be of Mughal dominance.
तो lodi dynasty सबसे फेमस है अपने आर्किटेक्चर के लिए। गार्डन आर्किटेक्चर स्टाइल इनकी फेमस है। यहाँ पर बहुत सारे मकबरे इन्होंने बनवाए और ये मकबरे गार्डन्स के बीच में थे। इस एरिया को आज दिल्ली में लोधी गार्डन्स कहा जाता है और लोधी गार्डन्स में सारे बड़े बड़े मंत्री और जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं वॉक पर जाते हैं। आप भी आईएएस बनिए, सीनियर पोजीशन पे जब जाएंगे दिल्ली में आपको रेजिडेंस मिलेगा तो आप भी सुबह सुबह वॉक करने के लिए लोधी गार्डन्स में ही जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत एरिया है। तो ये एक बहुत बड़ा पार्क है जिसके बीच में कई सारे इस तरह के मकबरे बने हुए हैं। These are all the tombs of Lodhi dynasty sultans and their family members. तो ये Sikander Lodhi का मकबरा है। अब इसके चारों तरफ एक दीवार बनी हुई है। तो लोधी टूम्स के आर्किटेक्चर स्टाइल में क्या होता है, ये मकबरा है, टूम है, इसके चारों तरफ एक छोटी सी दीवार है और पूरा बड़ा गार्डन भी है और ये वाला भी गार्डन है। Okay, this is also a garden और आसपास एक बड़ा गार्डन भी है। तो कहीं कहीं पर दीवारें टूट गई है, कहीं पर अभी मौजूद है। तो जैसे Sikander Lodhi के टूम के आसपास वाली दीवार ये मौजूद है। यहाँ पर काफी खूबसूरत सा गार्डन है, इसीलिए सब यहाँ पर वॉक करने जाते हैं। और यहाँ पर एक आठ पुला, एक एट पियर्ड ब्रिज है जिसमें इस तरह के आठ पिलर बने हुए हैं। तो ये भी एक आर्किटेक्चर का अच्छा एग्जाम्पल है। ये शीश गुंबद है लोधी गार्डन्स में, ये बड़ा गुंबद, ये शीश गुंबद, दोनों के फोटोज दिख रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि सभी टूम्स के आसपास ये दीवार नहीं बनी हुई है। जो इंपॉर्टेंट सुल्तान्स के मकबरे हैं उनके चारों तरफ वॉल बनी हुई है। और तुगलक डायनेस्टी के से कंपेयर अगर आप करेंगे तो यहाँ पर दीवारें अब वो टेढ़ी वाली नहीं है, they are not those slanted walls. Again architecture में दीवारें सीधी हो गई हैं, बड़ा गुंबद है, द टूम इज लार्ज. और तुगलक और lodi dynasty के आर्किटेक्चर में ये फर्क नजर आता है। सैयद डायनेस्टी का कोई आर्किटेक्चर नहीं है, उनको तो शासन करने का समय ही बहुत कम मिला था और बहुत ही कमजोर डायनेस्टी थी, तो कुछ भी आर्किटेक्चरल वंडर्स नहीं हो पाए। तो lodi dynasty में सबसे इंपॉर्टेंट ये लोधी आर्किटेक्चर है in the Delhi city. Three dome mosque ये भी है वहां पर लोधी गार्डन्स में। अब इसी समय पैरेलल में दुनिया में क्या हो रहा था ये जान लो। तो 1453 में जब भारत में lodi dynasty आती है उसी समय यहां पर ऑटोमन सुल्तान्स कॉन्स्टेंटिनोपल को जीत लेते हैं। Constantinople that is the eastern Roman empire, Byzantine empire, उस वो समाप्त हो जाता है। लगभग 1000 साल तक चलने वाला ये एम्पायर समाप्त हुआ और इसकी जगह अब ऑटोमन्स यहाँ पर रूल करेंगे और ऑटोमन पावर लगातार बढ़ता जाएगा। यूरोप में रेनेसां की शुरुआत हो जाती है। रेनेसां शुरू हो चुका है 15th century में और इसमें एक कल्चरल रिवैम्प होता है पूरे यूरोप का। आइए हम अपना रुख फिर से भारत की तरफ कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो Malwa लिखा हुआ आपको नजर आएगा। Malwa is the area of western Madhya Pradesh. आज के समय में पश्चिमी और थोड़ा सा सेंट्रल मध्य प्रदेश वाला जो एरिया है that is Malwa. Malwa में 1392 में लोकल तुगलक गवर्नर दिलावर खान घोरी ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। आपको याद ही होगा कि तुगलक के समय काल में बहुत सारे गवर्नर्स इंडिपेंडेंट हो गए थे, Malwa भी उनमें से एक प्रोमिनेंट एग्जाम्पल है। तो Malwa में Dilawar Khan Ghori he establishes himself as an independent ruler. हालांकि इसने सुल्तान का टाइटल नहीं लिया था, इन्होंने कहा कि मैं सुल्तान नहीं हूं, नाम के लिए मैं दिल्ली सल्तनत के अधीन हूं, but for all practical purposes ये इंडिपेंडेंट थे। इनका बेटा हुशंग शाह जब गद्दी पर बैठता है, हुशंग शाह अपने आप को सुल्तान कहते हैं। तो इन्होंने अपने आप को टाइटल दिया 1406 में एक सेरेमनी करवाई बड़ी सी कि मैं सुल्तान हुशंग शाह हूं, Malwa सल्तनत एक इंडिपेंडेंट सल्तनत के रूप में एस्टैब्लिश होगी।
और Malwa सल्तनत लगभग डेढ़ सौ साल तक एग्जिस्ट करती है टिल 1562, जब अकबर इसको मुगल एम्पायर में शामिल कर लेगा। ओके, और अकबर के टाइम पीरियड में यहाँ पर रूलर था बाज बहादुर, नाम फिर से आएगा आगे। तो बाज बहादुर और अकबर की आपस में लड़ाई हुई थी and he defeated Baz Bahadur armies और Malwa को एनेक्स कर लिया गया। उसके बाद Malwa इंडिपेंडेंट नहीं होता है। अल्टीमेटली Malwa वाला रीजन फिर से इंदौर कैपिटल के रूप में मराठास उसको एस्टैब्लिश करते हैं under Holkar dynasty. Okay, but उसमें अभी टाइम लगेगा, 200 साल का और समय चला गया। अब Malwa की लोकेशन देखो बड़ी शानदार है। Malwa में ऊपर एक तरफ तो सल्तनत है, इधर राजपूताना वाले स्टेट्स हैं, to be very specific Mewar के साथ इनका बॉर्डर है, इधर वेस्ट में गुजरात है, यहाँ साउथ में बेरार या खानदेश और बहमनी सल्तनत से। तो Malwa चारों तरफ से घिरा हुआ है अलग अलग कंट्रीज के, अलग अलग किंगडम्स से। तो Malwa की सिचुएशन बड़ी प्रिकेरियस रहती थी। Malwa को डर लगा रहता था कि कहीं से भी कभी भी कोई हमला कर सकता है। हालांकि इनके पास नेचुरल बॉर्डर्स भी बहुत है, यहाँ पर तापी नदी है, नर्मदा नदी है, तो कोई भी आर्मी आ रही है तो उसे क्रॉस करके आना पड़ेगा। यहाँ पर अरावली पर्वत श्रृंखला है, तो इतना आसान नहीं है उस पर हमला करना, लेकिन स्टिल इट इज पॉसिबल. तो इसीलिए Malwa को बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़नी पड़ती थी, ये प्रॉब्लम रही इनकी। और Malwa के अंदर फर्टाइल लैंड बहुत था, क्योंकि नर्मदा तापी जैसी नदियां यहाँ से बहती हैं, फर्टाइल ब्लैक सॉइल है। इनफैक्ट आज भी one of the most fertile soils in central India Malwa में आप देखेंगे। और यहाँ पर अच्छी प्रॉस्पेरिटी थी। और Malwa एक बफर का काम करता था बिटवीन गुजरात, बहमनी, लोधी सुल्तान्स ऑफ दिल्ली। तो इनके बीच में हमेशा एक टसल चलता था और Malwa कई बार एक बैलेंसिंग एक्ट हमेशा रखने की कोशिश करेगा। Malwa का कैपिटल ओरिजिनली क्या था? Dhar. Dhar was the first capital, लेकिन लेटर उसे शिफ्ट कर दिया गया मांडू में। तो मांडू और धार, इनकी लोकेशंस आप देख लो, ये आज के समय का मैप दिखा रहा हूं मैं आपको, इंदौर से थोड़ा सा दक्षिण में ये स्थित है। तो मांडू कैपिटल शिफ्ट कर दिया था 15th century में और हुशंग शाह ने ये शिफ्ट किया था, ठीक है। Hoshang Shah of Malwa he shifted the capital to Mandu. Hoshang Shah का ओरिजिनल नाम भी याद रख लेना। तो हुशंग शाह, उन्होंने अपने आप को टाइटल दिया था आफ्टर बिकमिंग द रूलर। पहले नाम था अल्प खान, तो अल्प खान से नाम से भी क्वेश्चन पूछ लें आपको कंफ्यूज करने के लिए, तो ध्यान रख लो। Alp Khan is this original name, Hoshang Shah was his title that he took up after becoming a sultan. तो अब हुशंग शाह ने कई लड़ाइयां लड़ी, जिनमें गुजरात के मुजफ्फर शाह से लड़ाई लड़ी है, और गुजरात में कई हिंदू रूलर्स को इन्होंने बगावत करने के लिए उकसाया against the sultan of Gujarat. उनको कहा कि तुम बगावत कर दो, और हिंदू रूलर्स को भी सपोर्ट किया। तो अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि it was not always a religious war. धर्म कोई बहुत बड़ा रीजन नहीं था फाइट के लिए। Everybody wanted to increase their power, ठीक है, सबको अपना पावर इंक्रीज करना है। तो Malwa और गुजरात के सुल्तान ने भी बहुत सारी लड़ाइयां लड़ी और इसमें ये हिंदू रूलर्स को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि राणा ऑफ मेवाड़ के जो एनिमीज हैं उनको यहाँ पर सपोर्ट किया जाता है Malwa के सुल्तान के द्वारा। तो हुशंग शाह के टाइम पीरियड में मेवाड़ के राणा मोकल के दो बड़े भाई थे जो उनसे लड़ाई लड़ रहे थे राजा बनने के लिए, लेकिन वो बन नहीं पाए थे। तो वो देश छोड़कर आते हैं, उन्हें देश निकाला दे दिया था मोकल ने, कहा कि तुम नजरों से चले जाओ, बस मेरे देश में मत रहो, मेवाड़ में मत रहो, ताकि वापस तुम बगावत करने की कोशिश ना करो, इसीलिए निकल जाओ। तो इन्हें देश निकाला दिया गया, तो ये Malwa में आ जाते हैं। Malwa में इनका सम्मान हुआ, Malwa में इनको जागीर दी गई। क्यों? ताकि भविष्य में जब कभी मेवाड़ के अगेंस्ट हमला करना हो और नया रूलर बिठाना हो तो इन्हीं में से किसी को बना देंगे रूलर। ये सोच रहती थी, ये सभी की रहती है। According to the Lalitpur temple inscription, होशंग शाह के टाइम पीरियड में मंदिरों के कंस्ट्रक्शन पर कोई रोक नहीं थी, काफी मंदिरों का भी कंस्ट्रक्शन होता है और जैन्स को भी पेट्रोनेज दी गई। तो होशंग शाह का जो रिलीजियस पॉलिसी है वो Sikander Lodhi के कॉन्ट्रास्ट में है। He supported the temple construction, मतलब तोड़े नहीं या फिर मना नहीं किया किसी को मत बनाओ, खुद नहीं बनवाए, सरकार ने कोई मंदिर नहीं बनवाए, लेकिन जो बनाए जा रहे थे उन पर कोई रोक नहीं लगी। इनफैक्ट होशंग शाह के टाइम पीरियड में जैन्स ने बहुत तरक्की करी। जैन कमर्शियल ट्रेडर्स के बारे में हमें काफी जानकारी इस समय के मिलती है। जैन मर्चेंट्स ने Malwa को बहुत समृद्ध बनाया था। Ujjain became a major trading centre, पहले से भी था, अभी फिर से वो एक बड़ा ट्रेडिंग सेंटर बन गया। इनफैक्ट होशंग शाह के एडमिनिस्ट्रेशन में नरदेव सोनी नाम के एक बहुत ही बड़े मर्चेंट थे, व्यापारी थे, जिनको उच्च पद दिया गया, इनको बना दिया गया ट्रेजरर ऑफ द एम्पायर। तो Malwa सल्तनत में जैन्स को भी काफी सम्मान मिला। कुल मिलाकर होशंग शाह की जो रिलीजियस पॉलिसी है वो काफी टॉलरेंट थी। ओके, Malwa सल्तनत में बहुत सारा आर्किटेक्चर बनता है, कंस्ट्रक्शंस होते हैं और एक यूनिक स्टाइल डेवलप होती है। तो यहाँ की एक जामा मस्जिद है, हिंडोला महल, जहाज महल, ये सब मांडू में कंस्ट्रक्शन करवाए गए। तो यहाँ पर आप फोटो देखिए जहाज महल की, तो ये दूर से देखने पर एक पानी का जहाज यानी कि शिप की तरह नजर आता है, इसलिए इसको जहाज महल कहते हैं। तो ये एक यूनिक स्टाइल का आर्किटेक्चर है जिसमें पानी भी है, कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, फिर यहाँ पर ये रेजिडेंशियल एरिया भी बनाया गया है। तो जहाज महल, हिंडोला महल, जामा मस्जिद, ये सारे कंस्ट्रक्शन है कहाँ के, मांडू में, अंडर द Malwa सल्तनत। So it was distinct than the other architectural style of Delhi. तो गुजरात से भी अलग है, दिल्ली से भी अलग है। यहाँ पर कलर्ड और ग्लेज स्टाइल का इस्तेमाल है और लॉफ्टी बिल्डिंग्स है, बड़ी बड़ी मैसिव लॉफ्टी बिल्डिंग्स है जिनके अलग ही प्रकार के यूज है, जैसे कि ये जहाज महल। अब Malwa सल्तनत में होशंग शाह के बाद में जो रूलर्स आते हैं वो इतने ताकतवर नहीं है, तो उनके परिवार को रिप्लेस कर दिया जाता है by some other Khalji dynasty. अब ये वो खलजी डायनेस्टी नहीं है जो दिल्ली में थी, सरनेम इनका भी खिलजी है, ये भी वही खिलजी हैं, सेंट्रल एशिया से आए हुए तुर्किक ओरिजिन के खिलजीज हैं, but they are a different Khilji origin. ठीक है, तो ये वो अलाउद्दीन खिलजी वाला खिलजी नहीं है, ये एक अलग खिलजी डायनेस्टी अपने आप को यहाँ पर एस्टैब्लिश कर लेती है। और इसमें सबसे पावरफुल रूलर है महमूद खिलजी ऑफ Malwa. तो Malwa के दो तीन नाम आपको याद रखने हैं, पहला होशंग शाह का नाम याद रखो, दूसरा महमूद खिलजी और तीसरा आएगा बाज बहादुर जो आगे मुगल टाइम पीरियड में होगा। तो महमूद खिलजी जिनका शासनकाल काफी लंबा है, इन्होंने बहुत लड़ाइयां लड़ी, Rana Kumbha के ये कंटेम्प्रेरी थे, तो मेवाड़ के Rana Kumbha से इनकी लड़ाई चलती है। Now he was very intolerant. तो होशंग शाह के कंपैरिजन में इन्होंने रिलीजियस पॉलिसी बदल दी, कई सारे हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया। इनफैक्ट जो मेवाड़ के साथ लड़ाई हुई थी उसमें मेवाड़ के कई मंदिरों को तोड़ा गया था। एंड ये बताता है कि his policy was not very tolerant towards other religions. तो खिलजी ने बहुत सारी लड़ाइयां लड़ी आसपास के पड़ोसी राज्यों से, गुजरात से, गोंडवाना के राजाओं से, उड़ीसा के राजाओं से, बहमनी सल्तनत, दिल्ली सल्तनत, सबसे लड़ाई लड़ी महमूद खिलजी ने। पूरा जीवन इनका लड़ाई लड़ते लड़ते चला गया। और इनका मेन टारगेट ये था कि मेवाड़ को यानी कि साउथ राजपूताना को ओवररन किया जाए। तो देखो Malwa का सबसे बड़ा चैलेंजर मेवाड़ ही था। यहाँ पर दक्षिण में मेवाड़ राजस्थान में स्थित है और इसमें भी Rana Kumbha ने इसको बहुत पावरफुल बना लिया था। तो दोनों की टकरार बहुत बार होती है।
And they fought many wars in between them. Mewar और Malwa की बहुत लड़ाइयां होती है और कई बार ये एक तरह का ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल बन जाता है क्योंकि गुजरात भी इन्वॉल्व हो गया। गुजरात कई बार कोशिश करता है कि हम अलग रहें, इस लड़ाई में शामिल ना हो, लेकिन कई बार शामिल हो भी जाते हैं due to some local politics. तो मेवाड़ और राजपूताना से लड़ाई लड़ने पर Mahmud Khalji का मेजर फोकस रहता है and this is the middle of fifteenth century. आइए अब बात करते हैं मेवाड़ की। तो देखिए मेवाड़ का किंगडम वैसे तो एट सेंचुरी में स्थापित हो गया था, बप्पा रावल ने इसकी स्थापना कर दी थी। हमने पहले भी नाम लिया था बप्पा रावल का शुरुआती लेक्चर्स में, याद करो बैटल ऑफ राजस्थान के बारे में मैंने आपको बताया था। तो बप्पा रावल यहाँ पर किंगडम तो एस्टैब्लिश कर देते हैं, लेकिन मेवाड़ इतना पावरफुल नहीं था। It was one among the many Rajput kingdoms of that time. धीरे धीरे मेवाड़ की पावर बढ़ती जाती है। बाय the time thirteen century की समाप्ति होती है, यानी कि सन 1299 और सन 1300 के आसपास आते आते जब दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी का रूल है, उस समय तक मेवाड़ काफी पावरफुल हो चुका था और अलाउद्दीन खिलजी ने इस पर हमला किया। रावल रतन सिंह लड़ाई में मारे जाते हैं and he was the last ruler of that earlier branch. तो मेवाड़ की रूलिंग डायनेस्टी खत्म हो चुकी है, लेकिन 20 साल बाद उसी परिवार के एक दूसरे व्यक्ति ने इस डायनेस्टी को रिवाइव किया। तो देखो जैसे यहां पर डायनेस्टी चेंज हो गई ना, Mahmud Khalji आ गए, पहले अलग डायनेस्टी थी, यहाँ घोर डायनेस्टी थी होशंग शाह वाली, तो रिप्लेसमेंट जैसे यहाँ हुआ था वैसा ही मेवाड़ में भी होता है। तो मेवाड़ में क्या होता है कि हम्मीर के नेतृत्व में एक अलग ब्रांच ऑफ फैमिली मेवाड़ पर शासन करना स्टार्ट करती है और ये टाइम पीरियड तब का है जब दिल्ली में तुगलक रूल आ चुका है। सो आफ्टर 1326 जब तुगलक शासन है दिल्ली में, तुगलक थोड़े थोड़े कमजोर होते जा रहे हैं, मोहम्मद बिन तुगलक का टाइम पीरियड है, उस समय हम्मीर मेवाड़ को रिवाइव करते हैं, चित्तौड़ पर फिर से अपना कंट्रोल जमाते हैं और हम्मीर की डायनेस्टी कहलाती है सिसोदिया डायनेस्टी, क्योंकि ये सिसोद नाम के गांव से आते थे इसीलिए इनको नाम दिया गया सिसोदिया। तो सिसोदिया डायनेस्टी अब यहाँ पर रूल करना शुरू करती है और अब आगे वही डायनेस्टी चल रही है for the next 600 years. Sisodia dynasty will be ruling over Mewar. Okay, तो बप्पा रावल का नाम याद रखिएगा, हम्मीर का नाम याद रखिएगा, रावल रतन सिंह का नाम भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब हम्मीर मेवाड़ पर कंट्रोल जमा रहे थे उस समय Mewar was not very powerful. Powerful dynasty थी उस समय की रणथंबोर डायनेस्टी, लेकिन रणथंबोर को भी अलाउद्दीन खिलजी ने हरा दिया था। तो अब वहां पर जो चौहान्स थे, who were the descendants of Prithviraj Chauhan, तो अब रणथंबोर के हारने के बाद राजस्थान में एक पावर वैक्यूम है और इस पावर वैक्यूम का फायदा उठाया किसने? मेवाड़ ने। ठीक है, तो यहां पर मेजर राजपूत स्टेट्स कौन से हैं? तो एक तो देखिए नागौर में एक मुस्लिम प्रिंसिपैलिटी है, खान ऑफ नागौर, ये दिल्ली सल्तनत के टाइम पीरियड से एस्टैब्लिश हुए थे, अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया कई बार, लेकिन फिर से आ भी जाते हैं दिल्ली के कंट्रोल में। अजमेर में दिल्ली के गवर्नर्स को बिठाया जाता था और अजमेर की ये लोकेशन बहुत सेंट्रल लोकेशन जो है ये हमेशा आने वाले 600 सालों तक रहेगी। Ajmer will always be the regional capital of the Delhi power. तो अंग्रेजों ने भी यही व्यवस्था आगे जारी रखी। तो अजमेर में इस तरह से हमेशा मुगल गवर्नर भी यहाँ पर रहता था और आगे चलकर आप देखेंगे कि अंग्रेजों के समय में भी अजमेर को ही वो एक power seat seat of power के रूप में बना दिया जाता है। तो अजमेर की जो पावर है वो कई बार चेंज होती है। अजमेर पर आधिपत्य जमाना एक बहुत बड़ा पावर का शो ऑफ डिस्प्ले हो जाता है, इसीलिए मेवाड़ भी उस पर कब्जा जमाना चाहता है, रणथंबोर भी जमाना चाहता है क्योंकि इसकी लोकेशन भी सेंट्रल है, नागौर भी जमाना चाहता है। तो अजमेर को लेकर एक पावर टसल चल रहा है।
और इसमें अल्टीमेटली मेवाड़ सक्सेसफुल होता है। तो देखिए मेवाड़ का एग्जैक्ट बॉर्डर ये नहीं था, जब Rana Kumbha और राणा संग्राम सिंह के अधीन मेवाड़ पावरफुल है तो उसके बॉर्डर बहुत बढ़ चुके हैं, they are up till here, ठीक है, ऑलमोस्ट पूरा ईस्टर्न राजस्थान इनके कब्जे में है, सदर्न राजस्थान इनके कब्जे में है। लेकिन जब ये कमजोर हैं तो इनके पास ये सदर्न राजस्थान वाला जो इनका कोर एरिया है वो मौजूद है। Core area is today's Udaipur, Chittor, Rajsamand, Bhilwara, these are the district. District के नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रखो, southern Rajasthan, that will do. Okay, यहाँ क्या है, Malwa आ गया, मध्य प्रदेश आ गया ना, ये, ये है Malwa रीजन, यहाँ पर है मारवाड़, और इधर यहाँ पर आप देखेंगे दिल्ली सल्तनत का रूल है, यहाँ पर कहीं पर आगरा स्थित है, ठीक है, somewhere near here is Agra. तो मेवाड़ में सबसे पावरफुल रूलर है Rana Kumbha. Rana Kumbha का टाइम पीरियड है 1433 टू 68। काफी यंग एज में ये राजा बन जाते हैं, 16 16 साल की उम्र में ये राजा बन गए और इनका टाइम पीरियड भी लंबा है, ऑलमोस्ट 34 साल का इनका शासन रहा है। और Mewar was the most powerful under his time, अभी 15th century तक। इन्होंने पड़ोसी छोटे राजपूत किंगडम्स जैसे कि बूंदी, कोटा, डूंगरपुर, इन सबको हराकर अपने अधीन लाया। अगर आप मैप में यहाँ देखेंगे तो कोटा Malwa के पड़ोस में है और डूंगरपुर गुजरात के पड़ोस में है। तो जब Rana Kumbha ने अपने बॉर्डर्स को बढ़ाना शुरू किया तो Malwa और गुजरात ये दोनों एकदम से चौंक जाते हैं और अब इनके साथ लड़ाई शुरू हो जाती है, ठीक है, क्योंकि कोटा और डूंगरपुर दोनों पहले Malwa और गुजरात के साथ अलाइंड थे। तो जब इनके वसाल्स को हरा दिया गया तो अब ऑब्वियसली Malwa और गुजरात के सुल्तान्स को कुछ तो करना पड़ेगा और इसीलिए Rana Kumbha की इनके साथ लड़ाई होती है, बहुत बार लड़ाई होती है और कई बार तो गुजरात और Malwa एक साथ मिलकर मेवाड़ पर हमला करते हैं during the time period of Rana Kumbha. अब इन लड़ाइयों में बहुत सारी लोकल पॉलिटिक्स है जो UPSC लेवल पर काम की नहीं है, राजस्थान स्टेट पीसीएस वालों के लिए फिर भी ये काम की है। शॉर्ट में बता देता हूं, नागौर पर हमला किया पहले Rana Kumbha ने, खान ऑफ नागौर ने गुजरात से मदद मांगी। दूसरी तरफ Malwa से इनकी लड़ाई का जो लोकल कॉज है, यानी कि जो इंस्टेंट कॉज था वो ये कि Malwa के Mahmud Khalji के खिलाफ एक उन्हीं के परिवार का व्यक्ति जो खुद सुल्तान बनना चाहता था, उसने बगावत करने की कोशिश करी, उसको देश निकाला मिला, तो अगेन Rana Kumbha ने उनको शरण दे दी कि हाँ आ जाओ। वो वाइसे वर्षा हो गया ना, पहले Malwa वालों ने शरण दी थी, अब इन्होंने शरण दे दी और इसको गद्दी पे बिठाने की कोशिश भी करी। Rana Kumbha helped him to sit on the throne of Malwa. तो ऐसे में ये होता है कि दोनों के बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। और हाँ, Mahmud Khalji ने भी अपनी तरफ से मेवाड़ में जो भी डिसेंटर था, यानी कि मेवाड़ में जैसे कि Rana Kumbha के खुद भाई उनके खिलाफ थे, they wanted to become the rulers, तो उनको यहाँ पर शरण दी जाती है। इन कारणों से मेवाड़ और Malwa के बीच में कई बार लड़ाई होती है और लड़ाई अक्सर कुंभलगढ़ के दुर्ग तक पहुंच जाती है। कुंभलगढ़ का किला दुनिया के सबसे बड़े किलों में से एक है। 38 किलोमीटर की इसकी बाउंड्री वॉल है, यानी कि अगर इसका जो टोटल पेरीमीटर या सरकमफ्रेंस वाली दीवार आप देखेंगे तो 38 किलोमीटर बड़ी है। It is one of the largest forts in the entire world. हालांकि अक्सर मैं देखता हूं कि ये लिखा रहता है कि वो दूसरी सबसे बड़ी दीवार है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के बाद सेकंड लॉन्गेस्ट वॉल, लेकिन वो सही नहीं है, ये थर्ड लॉन्गेस्ट है, ठीक है। एक किला है ईरान में, वो सेकंड लॉन्गेस्ट है, उसकी दीवार बहुत लंबी है, तो वो 38 किलोमीटर से ज़्यादा लंबी है। तो कुंभलगढ़ फिर भी थर्ड तो है ही। और कुंभलगढ़ का किला साइज में दुनिया का सबसे बड़ा किला है। और यहाँ पर जो किला है वो मेजरली Rana Kumbha ने ही बनवाया था, इसके पहले एक बहुत छोटा सा यहाँ पर किला था। तो ये जो आपको आज स्ट्रक्चर देखने को मिलता है वो Rana Kumbha के द्वारा बनाया गया था। और अक्सर जब मेवाड़ पर अटैक होता था तो यहाँ पर हमले करने की कोशिश होती थी, because this was the strongest fort of entire Mewar region. और अरावली के पर्वतों में बना हुआ है, पहाड़ी के ऊपर ये किला बना हुआ है कुंभलगढ़। तो इसको गुजरात की आर्मी ने दो बार अटैक करने की कोशिश करी, दोनों बार अनसक्सेसफुल रहे। लेकिन फिर Mahmud Khalji ने अजमेर पर हमला किया और वहां पर अपना गवर्नर बिठा दिया। कुछ समय बाद Rana Kumbha ने फिर हमला करके अजमेर से उनके गवर्नर को हटा दिया और रणथंबोर पर भी अपना आधिपत्य जमा लिया। तो अब जो चौहान्स का पावर था वो रणथंबोर में बिल्कुल खत्म हो चुका है। Now Mewar is under the control of, now Ranthambore is under the control of Mewar rulers. तो रणथंबोर तक मेवाड़ का बॉर्डर आगे बढ़ जाता है। तो अगर आप यहाँ देखेंगे समवेयर here is Ranthambore, तो यहाँ तक मेवाड़ का पावर चला जाता है राइट अप टिल the सल्तनत। तो अब सल्तनत, दिल्ली सल्तनत और मेवाड़ के बीच में डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट होगी, दोनों के का एक बॉर्डर हो चुका है, ठीक है। Rana Kumbha ने Mahmud Khalji को तीन बार हराया और एक बार बंदी भी बनाया था। Battle of Sarangpur, battle of Mandalgarh, battle of Banas, तीन इंपॉर्टेंट लड़ाइयां हैं जिनमें Rana Kumbha ने जीत हासिल करी। Mahmud Khalji को हर बार अपनी आर्मी लेकर रिट्रीट करना पड़ा टुवर्ड्स Malwa. ये तीन बार आर्मी लेकर आता है और एक बार तो लड़ाई Malwa के बिल्कुल कैपिटल के पास में हुई थी, बैटल ऑफ सारंगपुर। यहाँ पे तो कुंभा अपनी आर्मी लेकर पहुंच गए थे Malwa के कैपिटल मांडू के पास तक, और वहां पर Mahmud Khalji को अरेस्ट भी कर लिया गया, बंदी भी बना दिया, लेकिन कुछ महीने बाद उसे छोड़ दिया जाता है, ठीक है। कुंभा ने अपनी जीत को कमेमोरेट करने के लिए चित्तौड़गढ़ के दुर्ग में विजय स्तंभ बनवाया। तो Vijay Stambh is one of the finest marvels of Rajput architecture in India. इसकी आप बनावट देखेंगे, इसकी दीवारों पर जो नक्काशी वगैरह है वो बहुत ही अमेजिंग है और ये बहुत ही अच्छा नमूना है राजपूत आर्किटेक्चर का। तो विजय स्तंभ बनवाया गया चित्तौड़गढ़ के किले में और ये बनवाया गया था to commemorate his victory over Malwa in Gujarat. तो एक बार क्या हुआ था कि Malwa गुजरात दोनों ने मिलकर हमला किया था, दोनों की आर्मीज को हरा दिया Rana Kumbha ने 1444 के आसपास, और उसके बाद ये विजय स्तंभ बनवाया जाता है, ठीक है। और विजय स्तंभ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है। क्या राजस्थान के छात्र मुझे बता सकते हैं कि राजस्थान सरकार के एक डिपार्टमेंट के ऑफिशियल लोगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, वो कौन सा विभाग है? जरा मुझे कमेंट में बताओ। अच्छा, इसे कीर्ति स्तंभ से कंफ्यूज मत करना। कीर्ति स्तंभ जो है वो भी चित्तौड़ के किले में स्थित है, वो भी एक टावर है, लेकिन वो जैन धर्म को डिनोट करता है। That is not built by the ruler, that was built by Jains of Chittor region. तो मेवाड़ में जैन्स ने ट्वेल्थ सेंचुरी में कीर्ति स्तंभ बनवाया था ओके, तो वो भी इसी किले में मौजूद है। तो कीर्ति स्तंभ भी बहुत ही सुंदर एक टावर है, दिखने में थोड़ा बहुत इसके जैसा दिखता है, बिल्कुल इसके जैसा नहीं है, अलग है, तो कंफ्यूज मत हो जाना। कीर्ति स्तंभ अलग है, ट्वेल्थ सेंचुरी में बना था, विजय स्तंभ बना था 15th century में, और दोनों के पर्पज अलग थे। This was built to commemorate the victory of Rana Kumbha over the armies of Gujarat and Malwa, और कीर्ति स्तंभ बना था फॉर जैनिज्म, ठीक है, that was related to a religious, that is a religious architecture. फिर Rana Kumbha के समय में मेवाड़ में आर्ट एंड आर्किटेक्चर के अलावा बहुत डेवलपमेंट होता है। राइटिंग में कई सारी किताबें कुंभा ने खुद भी लिखी थी और कई सारे लोगों से लिखवाई भी थी। He was a patron of literature, खुद भी किताबें लिखते थे, कवि कविता लिखते थे, और इन्होंने बहुत सारे, अ, लर्नेड मेन को अपने दरबार में जगह दी थी, स्टेट पेट्रनेज दी थी। बहुत सारी बिल्डिंग्स बनाई, कई सारे किले बनवाए, चित्तौड़गढ़ के किले को रेनोवेट कराया, कुंभलगढ़ का नया किला बनवाया, चित्तौड़ में बहुत सारा कंस्ट्रक्शन होता है ड्यूरिंग हिज टाइम, कई सारे लेक, तालाब, रिजर्वायर बनाए जाते हैं। तो इस तरह से कुंभा का जो टाइम पीरियड है वो मेवाड़ का गोल्डन पीरियड था, ठीक है, that was the golden period of Mewar. इसी समय राठौड़्स ऑफ मारवाड़ के साथ भी इनकी कॉन्फ्लिक्ट शुरू होती है, और Rana Kumbha वो सो पावरफुल कि इन्होंने मारवाड़ को भी अपने कंट्रोल में ले लिया था। Rana Kumbha के पहले Marwar used to control Mewar, ठीक है, उसकी अब हिस्ट्री क्या थी वो अभी हम नहीं जाते हैं, अगेन वो राजस्थान पीसीएस वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो राणा मोकल के समय में क्या हुआ था वो सब आरपीएससी वाले पढ़ लेना, लेकिन UPSC वालों के लिए वो बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो कुंभा के टाइम पर उल्टा हो जाता है, Marwar was controlled by Mewar. Ultimately Rao Jodha नाम के एक रूलर आते हैं मारवाड़ डायनेस्टी में, वो मारवाड़ को इंडिपेंडेंट करवा देते हैं एंड जोधपुर शहर की स्थापना भी इन्हीं के द्वारा करी गई। तो मारवाड़ पूरी तरह से मेवाड़ को अपने ऊपर से हटा देता है और इंडिपेंडेंट हो जाता है अराउंड 1460। और इसी समय 1459 में जोधपुर शहर की स्थापना होती है। तो जोधपुर में जो आप किला देखते हैं, मेहरानगढ़ का ये फोर्ट है, this is the Mehrangarh fort, it was built by Rao Jodha. 1438 से 89 तक इनका शासन रहता है। 1459 में इन्होंने ये नया कैपिटल बनवाया। इसके पहले कैपिटल था Mandore. So Mandore is about 14 kilometres away from the present day capital, 14-15 kilometre की दूरी पर है। वो पुराना कैपिटल था, अब कैपिटल बन गया है जोधपुर, और उसमें भी मेहरानगढ़ का किला। तो राजस्थान के राजपूत स्टेट्स में अब एक थोड़ा कंसोलिडेशन हो रहा है, दो बड़े पावर हमें देखने को मिलेंगे, मारवाड़ एंड मेवाड़। ओके, Rana Kumbha की मृत्यु के बाद मेवाड़ में एक सक्सेशन स्ट्रगल शुरू हो गया। एक्चुअली कुंभा की हत्या उनके बेटे ने कर दी थी, उसको खुद को राजा बनना था, तो ऊदा नाम का उनका बेटा था, उसने हत्या कर दी। उसके बाद एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ सक्सेशन होता है, कई साल मेवाड़ में ये आपस में लड़ाई चलती रहती है परिवार के सदस्यों के बीच में। फाइनली 1508 में एक व्यक्ति बाकी सबको हराकर पावर कंसोलिडेट कर लेता है अपने पास। इनका नाम था राणा संग्राम सिंह, या फिर जैसे कि कॉमनली इन्हें जाना जाता है Rana Sanga के नाम से। तो Rana Sanga ascends the throne of Mewar in 1508। तो 1508 से 1528, 20 साल का इनका कार्यकाल है। सांगा के टाइम पीरियड में भी North India की पॉलिटिक्स काफी कॉम्प्लेक्स हो जाती है। मेदिनी राय जो कि एक राजा थे चंदेरी नाम की जगह के, Chanderi is in northern Madhya Pradesh, तो ये पहले Malwa के साथ थे, he was under Malwa's rule, लेकिन कुछ कारण से इनकी Mahmud the second ruler of Malwa से लड़ाई हो जाती है, इनकी आपस में बनती नहीं है, तो ये स्विच कर जाते हैं साइड और Rana Sanga का साथ देने लग जाते हैं। तो ये Rana Sanga के लिए बहुत बड़ी जीत थी कि मेदिनी राय जिन्होंने पहले महमूद को हेल्प करी थी सत्ता हासिल करने में, अब वो महमूद का साथ छोड़कर Rana Sanga की तरफ आ जाते हैं और ये सारे नाम आपको अगेन बाबर के टाइम पीरियड के बारे में जब हम पढ़ेंगे तब भी वापस देखने को मिलेंगे। तो अब सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया की चार शक्तियां आपस में लड़ाई लड़ेंगी, दो एक तरफ और दो दूसरी तरफ। तो चंदेरी और मेवाड़ ये हैं एक तरफ और गुजरात और Malwa ये हैं दूसरी तरफ। इन दोनों के बीच में लड़ाई होती है between the powers armies of Rana Sanga plus Rana Medini Rai of Chanderi, not Rana, king Medini Rai of Chanderi, और यहाँ पर गुजरात सुल्तान और Malwa के सुल्तान, और यहाँ पर गुजरात और Malwa की आर्मीज हार जाती हैं। 1517 में लड़ाई हुई थी, महमूद द सेकंड को यहाँ पर बंदी बना लिया जाता है Rana Sanga के द्वारा, लेकिन बाद में छोड़ दिया जाता है because he agreed to become a vassal. तो Rana Sanga के अधीन अब चंदेरी, Malwa ये सब इनके कंट्रोल में आ चुके हैं। That is how Mewar is super powerful at this time. तो मेवाड़ अपने पावर के चरम पर है, मेवाड़ का पावर अपने चरम पर है। सेंट्रल इंडिया में सबसे बड़ा पावर अब ये बनता जा रहा है मेवाड़ का किंगडम, और अब ये डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में आएगा Lodhis के साथ जो यहाँ पर आगरा में मौजूद हैं। तो Lodhis और मेवाड़ के बीच में लड़ाई होती है बैटल ऑफ खातोली इन 1518, और इस लड़ाई में इब्राहिम लोदी की हार होती है। तो Rana Sanga डिफीटेड इब्राहिम लोदी और इससे मेवाड़ का पावर और ज़्यादा सशक्त हो जाता है, बढ़ जाता है। लेकिन होता यह है कि 1526 में भारत की राजनीति में या भारत की हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा बदलाव होगा बाबर के आने से। तो अगले 7-8 साल Rana Sanga के लिए बहुत अच्छे थे। Rana Sanga was all powerful here, और इन्होंने इतनी लड़ाइयाँ लड़ी थी कि कहते हैं कि इनके शरीर पर 80 घाव थे, 80 घाव थे इनके शरीर पर, एक हाथ में घाव था, एक आंख इनकी खराब हो गई थी, तीर लग गया था। तो देखिए अगले 8 साल Rana Sanga काफी पावरफुल थे। lodi dynasty भी यहाँ पर थोड़ी सी अभी दबी हुई है, कमजोर है, लेकिन 1526 में सब कुछ बदल जाएगा बाबर के आने के बाद, बैटल ऑफ पानीपत के बाद। ठीक है, तो Rana Sanga की और बाबर की जो ये पूरी स्टोरी है lodi dynasty की, ये हम अगले लेक्चर्स में कंटिन्यू करेंगे। For now we will shift to southern India, Vijayanagar, Bahmani को डिस्कस करेंगे, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिल्ली सल्तनत को डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर से उत्तर भारत की राजनीति पर या मुगल डायनेस्टी के बारे में हम चर्चा करेंगे। वहां पर ये सारे नाम आपके सामने फिर से आएंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो, lecture अच्छा लग रहा है, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि थोड़ा सा यूट्यूब के एल्गोरिदम्स को लगे कि ये अच्छे lecture हैं। लंबे लंबे lecture जनरली यूट्यूब अच्छे मानता नहीं है, ठीक है, तो आपके साथ की हमें जरूरत है। Do share this if you like with your aspirant friends, और टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। अल्ट्रा कॉम्बैट आ रहा है 22 मई को, इसमें आप हिस्सा लेकर बहुत अच्छे अच्छे प्राइजेस जीत सकते हैं और स्कॉलरशिप्स मिलेंगी आपको, बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में मिल जाएगा। डाउट्स अगर आपको रहते हैं तो प्लस प्लेटफॉर्म पर अब हमने एक अलग से डाउट सॉल्विंग सेशन स्टार्ट कर दिए हैं। Unacademy सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, तो इससे पहले पहले आप सब्सक्रिप्शन को अवेल कीजिए, 20% डिस्काउंट अभी चल रहा है। Pathfinder current affairs test series is on every Saturday 5 PM। Toppers को यहाँ पर मिलेगा notes for free. Okay, thank you very much, have a great day.